नमस्कार विद्धात मित्रों हो, मैट्स क्लाश्रूम मदे आपना सर्वांसा मनप्रवाग स्वागत, मिडी जेवाग, स्री वसंत्राव जेवंत्राव देश्मु खजकुल कोलापूर आज आपन 10th Maths 2 मदिल 3rd chapter सर्कल एची क्वीक रिविजन गेने रहोग जा मदे सर्कल या चाप्टर मदिल महत्वचे थेरम प्रॉपर्पर्डीस कोनते या विशे आधिक महिती जानून गेऊ So, let's get started Okay students, सर्कल या चाप्टरों राधारी चुरुवतिल आपन Basic Concepts of Circle हाई एक वीडियो बनूलेले जै वीडियो मेदे आपन 9th Standard परियां सर्कल चे जागाई प्रॉपर्पर्डीस स्टडी के लिए त्याचा समाविश के लिए तो वीडियो सुद्धा पाहिला नसे दर पहुन गया या वीडियो मेदे फक्त आपन या चाप्टर मेदे जै नव्याने प्रॉपर्पर्डीस स्टडी के लिए त्या पाना राहूत At first आपन जो थेरम शिकलो तो मंजे टैंजन थेरम त्याचा converse, that is means converse of tangent theorem Tangent theorem काय सांग तो पहा जर एक ते सर्कल ला tangent देले लिए सेल माही तसल तर ती tangent त्या point of contact जाओ चाए radius ला perpendicular अस्तर That is means, here is a figure पाहिली That is means in circle with center C If line AB is the tangent Then we say that this radius CA which is perpendicular to the line AB If line AB is a tangent Then we say that the segment CA which is perpendicular to line AB Because of the tangent theorem Then we say, if this tangent देले त्याचा perpendicular जाला पर यह चाओ बीचा उप्योग पुट्ट होतो जर इधे पर्प्योग उट्योग जाला तर अपन इते राइट आइंगल डरा ट्राइंगल पहुशचेक्टो That is means, if we join this CB अपन ज्योइन केला ही लाइन ही टैंजेंट आशना रहा, that is means, if segment CA is perpendicular to line AB और angle A is equal to 90 degree, आशी कुंती information है, तर आपना समौन शक्तो, कि ही जी line AB है, जी टैंजेंट आशना रहा, यहचा उपयोग कुट होतो पहा, आपले ला बाराच वड़ा आपना टैंजेंट प्रूव कराईची यहाचा चार्थ, इतो जो एंगल है, तो 90 प्रूव कराईचा, त्यामला आपना आशा मौन शक्तो, by the converse of tangent theorem, that line is a tangent, मंजे, line tangent दिली असेल, तो अलती ता एंगल 90 सांगा, जला आपन tangent theorem असे मनना रहा, आपन शर्कल मदे construction करता तस्ताला सुधा, यहाँ, कॉन्वर्स सा उप्यो करना रहा, यह आपन पहिला अंदा पहिला, यह चार अंतर जो आपन थेरम पहिला, जला आपन tangent segment theorem असे मनतो, यह figure मदे, आपने अला exterior points अहे, D, circle चा exterior part मदे, इतुन दोन tangent आले ले दिशता, this is tangent DP, and this is tangent DQ, आनी, ही जी line DP क्यों लाइन DQ आहे, ही line नव पहता फक्त अपन सेग्मेंट पहिला, मंजे segment PD क्यों segment QD जर पहिला, तर हे जे दोन segment अस्ता, यहाला अपन tangent segment मनतो, एकाच exterior point मदे, circle लाजर आशे tangent segment अस्तील, तर ते congruent अस्ता, यहाला अच tangent segment थेरम अस्ता, that is means, if line PD and line QD are the tangents, मंजे हा line PD अनी line QD जर tangents दिले अस्तील, तर आपन अस्ता मनू शक्तो, जवडा PD आहे, तेवडाच QD आहे, because of the tangent segment थेरम, tangent segment थेरम, मा यहाचा यह उप्योग, तुमालों वेगवड़िगला length find out करतास्ता नहुँशक्तो, बाराच वडाच वडापलेला काय करतात, कि एकाध्या quadrilateral मदे, क्युआ square मदे, equilateral triangle मदे, circle inscribe शालेला दाखो, तर मंजे, तेवडा figure चा, आच circle inscribe शालेला अस्तो, आचा वड़ी exterior point मुदू नेनरे जे tangent segment सेग्मेंट सेथ, ते equal रखवाई चे, अनि त्या अधरे अपन ची का information दिली असेल, ते अपन solve कराईची, तान अंतर अपन theorem of touching circles यहाचा study किला, जा मदे, circles एकतर externally touching श्तात, कि मा internally touching श्तात, that is means, here are two circles with center R and S, touches each other externally at point T, internally at point K, मा जिता touch होता, जो common point श्तात, ते लापन point of contact कि मा टचिंग point मनतो, मा आशे यह वड़ी theorem of touching circles काई सांगतो, कि हेचे जे center side, circle चे center side point of contact जे आहे, हे collinear असता, that is means RTS, हे collinear हले, कि हो है second figure मादे बोलाईचा, जाले ता, K, N, M, हे 3 point collinear असता, जे, हे नियम जरी तुमारा साधा दिशता असे, तर अपने लापने लेहाव लगतो, जे हुआ, circles हे externally, कि हुआ internally, एक मेकरना touch करता, ते यह वड़ी तेंचे centers, आणी point of contact हे collinear असतो, याला स्थेरम of touching circles मनतात, अपने डारेक्ट है RTS, जे हुआ लेंद करतो, जे, है अपने लाग question असा असतो, find the distance between their centers, बग externally touch असे, तर आपने याद होगांचे addition करना, internally touch असे, तर subtraction करना, because second figure मदे KNM, या पद्द तिन्हे point ko linear असतो, मंजे, इताजर, दोन center मदले distance कड़ा असे असे अल तर NM मनतो, जे, कड़े तस्ताना, बाहल चर्कल ची radius मंजे KM असतो, जा तुन आतले circle ची radius मंजे KN सब्ट्राट केली जाते, that is means, KM minus KN केला तर आपले लेंने मिलतो, बातर, जर externally touch हो तस्तील, तर तेंचे center मदले distance जे अपन RTS है, तर तेंचे center मदले distance मंजे तेंचे radius ची सम असते, तर तेंचे center मदले distance मंजे तेंचे radius ची डिफरेंस असतो, सब्ट्राक्शन कराई चसते, असा हाँ theorem सांगतो, मंजे हाँ theorem नेम के काई सांगतो है, तो इप टू circles are touches externally और internally, तें देर point of contact, and the centers are collinear, और the point of contact lies on the line, where the centers, the line passing through the centers, मंजे तेंचे circle चे center जेस, ता त्यातना जानारा line वरस तो point of contact जेस तो, यहला आपन theorem of touching circles मंदलो, त्या नंतर आपन पुरुची जी पुरुचा जो theorem पहला, तो मंजे इंस्क्राविड अंगल थेरम, इंस्क्राविड अंगल थेरम, ओडोगिने चे यहाँ, दोन condition लक्षार गेचा, तो मंजे अंगल से vertex हा सरकल वर असायल पजे, त्या angle जे साइड सासता, त्या सरकल ला इंटरसेक्ट हुन जायल पजेत, मंजे इस्ते सिक्यांट आसायल पजेत, मनों नीत अपना समनतो है, अंगल ADB is inscribed angle, which is inscribed in the arc ADB, आने हाँ जो angle ADB इथा दिस्तो, जो inscribed angle है, त्यान जाला intercept केला, मंजे चियाच angle नहां आर्क AB intercept निला केला, क्यों सब्स हाँ x point असे, तर हाँ जो आर्क AX भी आहे, या आर्क ला हाँ जो angle PDQ आहे, क्यों PDQ मना, otherwise ADB मना, या angle ना intercept केला, मंखा inscribed angle theorem आसे संग तो, कि inscribed angle जो असतो, त्याना intercept केले लिया, आर्क चा measurement चा हाप असतो, that is means the measure of inscribed angle is half of its intercepted arc, it is known as the inscribed angle theorem, महा इता आपन लीत, अस्ताना अशावड आसे लिहाईच, inscribed angle PDQ intercept the arc AX B, so the measure of this angle is half of the arc, मग याच inscribed angle theorem आधारीद, आपन दोन corollaries पहिले, त्या corollaries कोंते हैत, पहा या first figure मादे जार आपन पहिले, तर हाँ जो angle दिस्तो PQR, जो inscribed angle है, और जाना हा arc PTR intercept के लिले, सेम वे हाजो angle दिस्तो PSR, त्याना सुधा तोच arc intercept के ले, या चालते inscribed angle theorem नुसार, हा arc सुधा यचाहा पसेल, हा arc पन यचाहा पसेल, मंजे से arc congruent असतात, मग ये direct angle congruent लेच, त्यालाच अपन corollary of inscribed angle theorem मननार, ये corollary काय संगत है, ये angle inscribed in same arc, हा जो arc PQR आहे, ये arc मदे हे दोनी angle inscribed जाले आत, मनुन आपन मनुशक्तो, angle PQR जो आहे, तो angle PSR यवडासेल, because angle inscribed in same arc are congruent, इकाच आर्क मदे inscribed जाले ले angle है, congruent असतात, इस इस दे first corollary of inscribed angle theorem, second corollary आपन काय पहली पहा, if AC is the diameter, हा AC diameter आसेल तर, हा जो arc AXC होतो, हा semi circle होतो, संपूर्ण circle च, total circle च, angular measurement 360 जाशतो, या चा आर्थ semi circle च, angular measurement 180 degrees नर, हानी inscribed angle theorem नुसार, या arc चा हा, हा पस तो, मन्जेच angle ABC हा पाला, मन्जेच हा angle 90 अला, ही second corollary है, of inscribed angle theorem, महीं corollary काय संगते है, हा जो angle ABC है, जाना semi circle intercept के ला है शिवाए, तो semi circle मदे inscribed जल है, मनुन ही corollary है शी संगते, angle inscribed in semi circle, is a right angle, मनुन ही या दोन corollary जा लख्षात गया, एकाच arc मदे inscribed जले ले angle, congruent असतात, हानी semi circle मदे inscribed जले ले angle हा right angle है श्तो, that is means, angle inscribed in same arc, arc congruent, and angle inscribed in semi circle, is right angle, त्यानंतर अपन cyclic quadrilateral, कशाल मुन्टल जात्ता त्याच श्टडी किला, if all the vertices of any quadrilateral, on the same circle, then such a quadrilateral is known as cyclic quadrilateral, यह figure मदे हाजो ABCD दिशतो, हाजो quadrilateral है, यहेचे सग्ड़े भैटा से एकाच circle हो रहा है, मनुन यह quadrilateral ला, आपन cyclic quadrilateral ला समनतो है, यह वर आधारित जो theorem होता, theorem of cyclic quadrilateral, तो काई संगतो, जर दिलेला quadrilateral हा cyclic है, तो तच्चे जह opposite angles चा pair असता, इतो A चा opposite angles C है तो, मनुन यह angle A आणि angles C है opposite angles है, same way D चा जो opposite angles है तो B है तो, B आणि D है opposite angles है, ही जी pair असते ती supplementary होते, इब दी quadrilateral is cyclic, देन दी opposite angles are supplementary, that is means the sum of those angles is 180 degree, मनुन आणि C ची बेरी 180 एनार, B आणि D ची बेरी सुद्धा 180 एनार, यहला चा अपन theorem of cyclic quadrilateral है, समेंटलो, यह उर्ण चाधारी तेची corollary होती, corollary काय सांगते पहा, जो एकाद exterior angles है आपन consider केला, सपोज हा C, B, E, हा exterior angle है, यह cyclic quadrilateral चा exterior angle है, हाँ adjacent interior चा opposite ला equal असतो, करन यह दुगांची sum 180 है, सेम वे यह दुगांची sum 180 है, मनुन यहला हाँ direct congruent राकोला तरी चलतो, यहला चापन corollary of cyclic quadrilateral theorem असे बंतो, angular measure, or the measure of the exterior angle of the cyclic quadrilateral is equal to the opposite of adjacent interior मन यह चापोजिट अपजेसंट interior हाँ है तो, त्याचा opposite हाड़ी है तो, मनुन यह ला हाँ angle जो आए, तो congruent असतो, आशी ही कोरोलरी संगत है theorem काय संगत होता, यह quadrilateral cyclic aspect, त्यापोजिट angle supplementary है तर, मन यह लें, त्याचा Converse है तो, मन यह Converse of cyclic quadrilateral theorem काया तो आपोजिट angle ची some 180 जा री, तर, तो quadrilateral जो आश्तो, तो cyclic असतो, यह चापयोग मोट मोटा theorem मधे होतो तुमाला सपोज तुमाला 1,000 rectangle देलेलाया, आनि आपनला सांगित देकी कि तो साइकलिक है प्रूव करा हाँ ABCD जा रेक्टैंगल असेल अनिया अपने ला हाँ साइकलिक प्रूव करे चासेल तो आपन कोंटी अपोजिट चे एक पेर गेची हाँ A90 असेल C90 असेल अपन 180 दाखो तो जे वाँ अपोजिट पेर 180 होते ते वाँ कॉन्वर्स नुसर कि वाँ एकाता स्क्वेर जरी असेल कि वाँ आशे कोंताई क्वाट्रिलाट्रल दिला असेल जाची अपोजिट पेर 1990 दोनी अंगेल पाजे असेल आपोजिट चे पेर ची सम्जर तुम्ही 180 प्रूव करूँ शकला तो आपना असे मनुश रखतो है कि दिलेले जो क्वाट् 90 है या जर्था जेड प्लस T के लिए रख वाँ एट यह तो तो यमला आपना अपना शक्तो धिस कोट्रिलाट्रल डवल्यू जेट पी टी इज अ साइकली क्वाट्रिलाट्रल विकाज अब दिस कॉंवर्स अजे कॉंवर्स वाँ प्रत पस्तान तुम्हे एक अज कंडिश चलतो आता कोन सेकलिक आहे थे संगने सटी हाँ कॉन्वोर्स वपरता तसा नहीं है अजुने प्रपर्डी जी या पुरी भी शिकलो तेसा आपन कॉन्वोर्स वपरू शकतो थोड़िशी थी प्रपर्डी पहले याँ फिगर मदे पहा इता राइट साइड लाजी सर्कल गेत अंक्री पीकुर देश्टो जन आर्क पीटी आर हाँ इंटरसेप्ट के लिले यह जो एंगल पीटी आरहा इंटरसेप्ट के लिले यहैं पमन आसा इंगल इंस्क्राब्डेंड से मारक आर्क अंगरेंट आता ये थेरमोशी महिती पहले मंझे आता या प्रॉपल्डीचा उलेट भाग बगाईचा इथा जर अपन सेग्मेंट हा पी आर पहिला ज्या पी आर सेग्मेंट चा एकाज साइडला है अंगल पीक्यो आर आनी पी एसर जर कॉंग्रेंट असेल तर यह चारी पॉयंट कोन साइक्लीक हैत मंझे च एकाज सरकल वरे तासा ही मनुशक्तो मंझे सरकल असेल तर है अंगल कॉंग्रेंट असता और अंगल कॉंग्रेंट असतेल एकाज साइडला मनतो तर ते सुध्धा एकाज सरकल वर असता तासा मनुशक्तो इतर PL चाहिए जी हाँ 80 पोईंट इमाजिन करूँ छला अनी QS चाहिए जी BC हाँ पोईंट इमाजिन केला मझे एकास बेस वर जो दोन एंगल शतील अन्ते था एकास साइडला शतील तर मिलनार हे जे चारी पॉइंट अस ताथ ते एकाच साइकलिक मंजे सरकल वरे ताथ मंजे ते पॉइंट कोन साइकलिक है तासा ही महंटला जाता मुनन हा तेरम काय संगते पाः अपवादन आशा प्रकाच उधारन शुद्धा अप्रेला विचारु श्यक्तात कि वह त्या उधारन मदे आपण आशा प्रकाच तेरम वू आपड़ाई चासतो तेरम आपण थेरम आपड़ अगल बिट्वीन टैंजेंट अन सिकेंट यचा अभ्यास केला जा मदे एक टैंजेंट अनी एक सिकेंट दिली असेल ते तच्छा दम्यान जो अगल हसतो तेची प्रोपरिटी ही संगते सपोज इन दिस फिगर इन सर्कल विच सेंटर एम लाइन बीसी इस दे टैंजेंट अनी एक सिकेंट मदे जो अंगल होतो त्यान जो अन्टका इन्टरसेप्ट केला है इथा एंगल ABC चा जरे विचार केला तो त्यान हा जो मेजर अर्क दिस तो ADB हाँ आर्क इन्टरसेप्ट केला है अच्छा वे हाँ थेरम काय संग तो हाँ जो एंगल तयाल जाले लाए याच जा जे मेजरमेंट असत तो त्याना इंटरसेप्ट के लिए आर्क चा जा जो आर्क A, D, B आहे या आर्क चा मेजरमेंट चाहा पासत तो मझे जसा इंस्क्राइब्ड एंगल थेरम ता साथ थेरम बिट्विन टैंजेंट अनन सिकेंट त्याना जाला इंटरसेप्ट के लिए तया जा आर्क चाहा पासत तो त्याना जो इंटरसेप्ट के लिए तो मझे A F B मनुन R कहा जो A F B है ते चाहा पस तो यालाज अपन theorem of angle between tangent and secant मनतो मग इंस्क्राइब्ड अंगल theorem अनि theorem of angle between tangent and secant या दोनीवर अधारीद एक वेगड़ी property तयार होते ती पन पहली लिए होती ती का है पहा That is means alternative statement of the above theorem या figure मद है line BC ही tangent दिशते और line AB ही secant है ते अमनुन हाज अगल ABC आ है जो angle tangent आनि secant यांचे between है मन याज अगलना हाज आर्क ADB आ है तो intercept के लिए मनजे हाँ आर्क ADB चाहा पसे सेम वे हाज अगल ATB दिशतो हाँ inscribed angle है याने सुद्दा सेम आर्क ADB याला intercept के लिए ते अमनुन हाँ angles उद्दा या आर्क चाहा पसे इंस्क्रैब्ड आइंगल थेरम नुसर मजे हे दोनी जे अगल है ते आर्क ADB चाहा पैत मनुन हे direct angle congruent दाको ले तरी चलता फक्त याला reason देता स्था angles in alternate segment आसा आपन कारण दिला तरी चलता angles in alternate segment आता हे बराच वेड़ा कारण लक्षात रहत नहीं ते चाहा आर्थ थोड़ा सा समझाओन क्या मनुझे कारण लक्षात रहत रहीं alternate segment से याचा चालता असा है तो मी तो segment मनुझे circular चा सेग्मेंट पार्ट गएज़ जवा या कॉर्ड AB मुड़ या circular region चे या कॉर्ड AB मुड़ दोन भाग जाले एक हा minor segment चाला आनि एक हा major segment चाला मुझे हाँ अंगल 80 भी है तो एका segment मद है मुझे circle चालता है त्या मद है आनि हाँ अंगल दुसरे segment मद है मुझे दोनी वेक वेक लिगड़े segment मद है मुझे अंगल इन अल्टर्नेट segment चालता हो या निमा नो सार हें अंगल कॉंगरेंट चालता है जर हे रिजन आत्वत नसेल आपन पर दोन स्टेप वाड़वाई चालता है यार चाहा हाप बिकास अप अंगल बिट्वें टैंजेंट अन सिकेंट यार चाहा हाप बिकास अप इन्सक्राइब अंगल थेरम अनी फ्रम ओन एंट तो अपन हें अंगल कॉंगरेंट दाकोले तरी सुद्धा चलू शकता त्यान अंतर अपन जो थेरम पाहे लेला तो मंजे इस थेरम ओफ इंटर्नल डिविजन अफ कॉर्ड्स या मते दोन प्रकार मंजे सपोज इस कॉर्ड अब कॉर्ड इन्टेरियर पार्ट अब दी सर्कल आनि है सेकेंड फिगर में जो पाही ला तर ही कॉर्ड इन्टेषन अफड हिसं फक्त इता एक अज गोश्ट लक्षाद गेज से कि या मधे हे जे सेग्मेंट सा प्रड़क्ट असतो तो सेम होतो तो दाखो तासता ना पॉइंट ओप इंटरसेक्शन पसंद जातो सब्सक्राइद जजर आशा पड़धीन कॉल्ड एक मेकान इंटरसेक्शन होता सतः तर ये इंटु इब हाज प्रड़क्ट अग्यै कर्ट आरे जे एका इक चे सेग्मेंट सा प्रड़क्ट हाँ दुसर्या कॉर्ट चा सेग्मेंट चा प्रड़क्ट रुड़ास तो, that is means EC into ED हेतो, EA into EB is equal to EC into ED, because of the theorem of internal division of quarts, मग या 4PK अपलेला 3 सेग्मेंट देतात, और 14 सेग्मेंट भी चारतात, सेम वे इथे ही तेच करतात, अपलेला इथे ही लिए तस्ताना E-Personal start करेचा, that is means EA into EB is equal to EC into ED, इतो, सुट्टे तुकडे घैच नाइद, घाई मेदे चुकोन अपन AB into BE नाइ मानाईच, अपलेला टोटेल AE, BE घैचा है, कि वहाँ टोटेल C और DE या अचास प्रड़क्ट सेम अस्तो, यहला अपन थेरम अप एक्स्टरनल डिविजन और्फ कॉर्ड बनतो, मनुन नहेम अपन एक सवयल आवाई, जिता तेनचा इंटर्सेक्शन आलीले, त्या पोइंट पसंचा सेग्मेंट चेलीन तलीले, तर अपले यह चुका होतना है, सेम अपलेला फुडे एक अपन यह थेरम पहलेलो, ता जो टैंजेंट सिकैंट सेग्मेंट थेरम है, यह मदे ही EAB ही सि E T into E T, that is means E T square owner, इतो एक सेग्मेंट आते, अमनों तो दोन वेडा कहेचा है, जाला आपन टैंजेंट सेग्मेंट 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 थेरम मनतो, इतो शुदा है तीन सेग्मेंट पर एक सेग्मेंट चे लेंध दिले लेशते, और एक सेग्मेंट अपलेला शोधा च णि या सर्कल चाप्टर मेंदे कही प्रापरिटी त्या एंगुलर मेर मेर से अंतर बाता है, और या शेवर चाहे दोन तीन जा पाहिला, जा अपलेला त्याचा सेग्मेंट चे लेंध वोड डिपेंडेंट असता, इते तेंजेंट सेग्मेंट थेरम या अगो धर पाहिले जे segment चा length शी dependent उदलेले सगड़े है angular major शी dependent है theorem of internal division of chord और theorem of external division of chords है जाता theorem पाहिले same 3 figure इता है फक्त इता segment चा length चाहे हो जी त्या chord मदे तैयार होना रा angle बाजा चुला विचारला जातो मंजेच हा angle समझा AEC विचारला सेल कि वहाँ angle BED विचारला सेल तर यावर आधारी जी उधार नहीं जी practice set मदे आपन पाहिले ले ती थुड़ी शी वेगली आपन सुड़ो ले ले जने कुरून ये direct कारण आपन याला दिवुशकत नहीं परन्तु आगदीस ते लक्षात इतना सेल तो हाँ shortcut वापरला तरी चलतो जब याचे दोन कॉर्ड एक में काना intersect करता ते वड़ी या एंगल ने intercept के लिले आर्क का विचारत घेचासता तो मझे हाज़ो एंगल AEC है याने intercept के लिले आर्क हाँ AC पन स्थो ते चा अपोजिट हाँ BD पन स्थो ज़र हाँ angle circle चा interior part मद असेल तर याँ दोन आर्क चा measurement चा सर्म करेची अन त्याचा हाँ आप हाँ असना रहे याचे एंगल AEC हाँ पास तो measure of arc AC plus measure of arc DB या चैवेजी हाजरी एंगल संगेळा तो त्याचा एंसर तेच से नारा that is means एंगल D, E, B हाँ सुदा हापचा सेल मेजर ओफ आर्क AC प्लस मेजर ओफ आर्क DB या दोगन चैवेजी समझा दुसरा एंगल विचारला सता समझा C, E, B हाँ विचारला सेल तो याने इंटरसेप्ट के लिए आर्क CB आनी ED मज़े AD आनी CB है जा आर्क है तेची सम करूँ त्याचा हाप गेतला कि आमाला एंगल CE भी मिलू शक्तो मज़े addition के वाँ कराई ची ज़र त्या कॉर्ट से इंटरसेक्शन सरकल चा इंटेरियर पार्ट मदे असल तो या सेकेंड फिगर मदे आर्क AB आनी आर्क CD है एकस्टेरियर पार्ट मदे जा उन इंटरसेक्ट जाले लिए अशय वड़ी यान इंटरसेप्ट के लिए जा आर्क AC आनी आर्क BD है जा इंटरसेप्ट के लिए त्याचा सब्ट्राक्शन चा हाप गेतला जाता आर्क BD, आर्क AC यानची सब्ट्राक्शन कराईची त्याचा जो हाप असतो तो मंझेच अंगल हाप BD जाला फक्त यहला रिजन देता एतना त्यामनों जन्न आउट आउट आप मार्क्स मिलवाए जासता त्यानी आपन प्रैक्टिस सेक मदे जी मेथड दाको लिलिया आर्क या प्रकारे आपन या वीडियो मदे सरकल या चाप्टर मदे महत्वाच असनार्य सगले थेरमानी प्रैक्टिस पहले लेत तुम्ही जाजेवड़ी या चाप्टर ची रिवीजन कराल त्यावडी क्वीक रिवीजन मनून हाव वीडियो पहा जने कुरून तुम्हाले सगले पॉइंट्स नव्याने क्लियर होती ज़र हाव वीडियो अस्ति जासते विद्धाल तेंचे परिंथी वीडियो शेर करा अनि चैनल सब्सक्राइब करा इसा रहला असलतर आटोनी ने सब्सक्राइब करा थैंक यू